शब को मेरा प्रणाम है नमस्कार प्यारे भाईयों जो भी या जिस भी उम्र के लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ये वीडियो मैंने जो आभी करेंट का सिनेरियो है जोती मोरिया केस पर बनाने की कोशिश की है और समाज को वो मैसेज देने जा रहा हूँ मैं इस वीडियो से जो सही मैं समाज को मिलना चाहिए मेरे पास ये BPSC टीचर का बैच है जो आपके सामने दिख रहा होगा और इसमें बहुत सारी महिलाएं हैं जो बिवाहित हैं जिनका बिवाह हो गया है जिनके बच्चे हैं साल भर दो साल पास साल के बच्चे हैं और वो बिवाहित हैं और फिर भी अपने घर से चल कर आई हैं यहां पढ़ने ऐसा कहा जा रहा है कि पटना से सभी बिवाहित लड़कियों को घर लेकर लोग चले गए हैं जो उनके गार्जन है जोती मोरिया केस के बाद लेकिन मैं आपको बता दूँ कि हमारे पास हजारों बच्चे पढ़ते हैं आपके सामने ये बच्चे और बच्चियां हैं जो पढ़ नहीं है और इसमें लगभग 60-70% लड़कियां बिवाहित हैं और किसी को बुलाया नहीं गया है ये बाते कंप्लीट गलत हैं जूट है और अपवा है क्या इसी घटना में पटना में हो रही है कि ये सभी लड़कियां आप देखिए आपको दिख रहा होगा किलिरली लगभग लड़कियों के मांग में सिंदूर है और वो लड़कियां बिवाहित हैं लेकिन इनक कोई फैला रहे हैं तो मैं उनसे हाथ जोड का नम डिवेदन करूंगा कि कृपया लड़कियों के भविस्य के साथ ना खेलें ऐसी कोई घटना पटना में नहीं हो रही है आपके सामने है ये लड़किया और ये लड़किया खुद इस बात को बताएगी कि क्या ये घटना स सारे पूरा समाज गलत हो जाएगा कभी नहीं अगर एक आदमी अगर मान लेता है कि मनी सिसोद्या जी गलत थे या नहीं थे तो आपने उसको जेल में डाला इसका ही मतलब थोड़े कि पूरे आम आदमी पाटी को आप जेल में ले जाके डाल दीजे ये गलत है पूरी लड से कोई प्रशर या उनकी कोई दोस्त कोई लड़की विभाहित लड़की यहां से चली गई है इस जोती मोरिया केस के बाद तो आईए हम लोग इस बात पर जानने की कोशिश करते हैं तो पहले हम इनसे मिलते है क्या नम है आपका और कहा से आई है नमस्कार मेरा नाम रजि झोति मोरिया का जो केस आया है, एसा यहां हम लोग, यहां पे कई पत्टना में ऐसा केस है कि जो विवाहित लड़किया जोति चीनल नहीं हुए अचया विवाहित वह एस इसको फॉलो करते हुए और लड़कियों को घर बुलवा लिया है बाकी और मैं भी एक विवाहित लड़की हूँ मेरे को मेरे पूरे फैमिली से और मेरे हस्बेंड और फैमिली मेंबर्स मुझे फूल सपोर्ट के साथ और रोज मुझे सांत्वना देते हैं कि आप बेफित्र साल का बच्चा है आप सोचके देखिए जो लोग ये बाते फैला रहे हैं कि पटना से लड़कियां बिवाहित लड़कियों को भुला लिया गया है कितने सर्म की बात है यह लड़की पांस साल की बच्ची है बच्चा है इनका लड़का और उसको ले के आई है वह बच्च वीडियो के माध्यम से हम अपना प्रमोशन नहीं कर रहे हैं बस आपको इन्फोर्मेशन दे रहे हैं कि क्या सही है और क्या गलत है तो आप बताईए का क्या मामला है और जोती मोरिया के से क्या आप पर प्रेशर बनाया जा रहा है घर से या आपको घर बुलाया जा रहा है या आपके कोई दोस्त कोई लड़की है जिसको घर बुला लिया गया है। अपना ये ऐसा कुछ नहीं है। गर बुला लिया जाएगा। ये सरासर गलत है। आप देखें इतनी सारी लड़कियां हैं। लगबग इसमें 80% बिवाहित लड़कियां है। और कोई जो सामने आकर बोलना चाहती है। आईए हम इनसे मिलते हैं। इनसे मिलते हैं पहले। बताइए आप कहां से आई हैं आप विवाहित हैं। आप क्या कह रहे हैं। कि लड़कियों को वापस बुलाया जा रहा है जो लड़कियां विवाहित हैं। मेरा नाम भी उटी कुमारी हुआ। हम बीपेसी के तैयारी करने के लिए। नवादा डिस्टिक से आये हैं। ऐसे घर मेरा पटना भी हुआ। त्रिकोलिया होस्पिटल के पास गाए घाट। और ऐसा कोई भी प्रेसर नहीं है। और आगे जाईए। क्या कहा जाता है आपको घर से नहीं ऐसा कुछ कहा जा रहा है कि अपना मन लगाके पढ़ो आगे का सोचो एक महिला को पूरा घर को समाल पाती है और जो हो रहा है और जो हो रहा हूं कहा भी जाता है कि जो रहे मुत्तम प्रक्यति का करिशकत कुसंग चंदन भिस व्यापत नहीं लिप्टे रहत भुजंग चंदन के प्यर में भुजंग लटका हुआ रहता है उसके कुछ महीं होता है यह सारे बात है जो गलत है यह इस तरह का अफवा नहीं फलाया जाए किसी चीन रहे हैं तो यह कहीं न कहीं गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए एक लड़की गलत हो सकती है एक लड़का गलत होगा अब आप सोचके देखे मेरे गाउं की एक कहानी है मेरे गाउं का एक लड़का था वह आया पटना वो जीम जोइन कर लिए और जीम जोइन करने के बाद वो एक अलब डिरेक्सर में चला गया, नसा करने लगा वगेरा वगेरा करने लगा, और वो घर चला गया, तो आप समझे कि उसको नौकरी नहीं लगी, क्या उसको हम आइडियल केस क्यों नहीं बनाते हैं, उसको आइडियल केस बना के सभी लड़कों को रोक देना चाहिए, या सभी लड़कों को घर बुला लेना चाहिए, गलत और सही हर जगह है, लेकिन हमें सही को प्रमोट करना होगा, और गलत को चुपाना होगा, गलत को उसकी सजा देनी होगी, आई हम इनके पास चलते हैं, आप कहां से चलकर आई हैं, और किस चीज की तैयारी कर रहे हैं, कि जोतीमोरिया, कि असके आप के हसमेंट यह को रहे हैं, कि चले आओ, या आपके हसमेंट आपको प्रमोट कर रहे हैं, कि कुछ कर के आना है, अब जान की बढ़ जो जो अपने प्ती का सकूट करें तक नोड करें पती को आपके दोस्त कलासमें जो इतनी लड़किया इसमें से कि सब्सक्राइब नहीं हुए पहुत हेसज बिला नल् anda कम्पलीट की जूट है एक दम जूट है है एक दम जूट है है एक बार जूट दार परिले कि आई हम इनके पास चलते हैं और ऐसे अनेकों एक्जामपल आपको दिखाई देंगे हमारी क्लास में हम सिर्फ बिवाहित लड़कियों के पास लेकर आपको चल रहे हैं जिनका बाइट हम आपको सुना हैं आप सुनने की कोसिजिए और इस चीज़ को समझने की कोसिजिए सभी लोग गलत नहीं है गलत वो लोग है जो एक के गलत होने से पूरे समाज को आईप का मालने लगते हैं आईए हम इसे जानते हैं आप कहां से हैं नमस्कार मैरूपंक मारी सुपोल जिला से हूँ मैं दो जुरूए बच्चे को छोर करा हूँ मेरा हस्टेन दोनों बच्चे को समाहल ले हैं वो मुझे खूँ मोटी वसं देते हैं तुम अच्छे से करो तुम कोई टेंसन ने लो मैं सब कुछ किकर और वही समेरा परिवार बहुत अच्छा है मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं पटना में ऐसी कोई बात नहीं चाड़ी है जुमेला को बुला के घर ले ला रहे हैं यह कंप्लीट जूट है जी सरी गलत आप हुआ है यह पूरा सर असर जूट है इससे समाज पर असर पड़ेगा इससे नहीं करना चा आते हैं लड़कों से भी जानते हैं कि लड़के इस पर अपनी ख्यार आई रखते हैं कौन होंगे जो अपील आई रखते हैं पहले हम इनके पास आते हैं और इन से सुनने की कोशिश करते हैं समझने की कोशिश करते हैं यह जो पटना में चल रहा है कि लड़कियों को जो एनर्जी है उसको दवाकर रखा गया और हम अजाद भारत के बाद जब हम आये तो ऐसा हुआ कि आधा एनर्जी भी धीरे-धीरे काम पर आया जिससे भारत का परगती हुआ और कोई आदमी ऐसा करता है तो वह आदमी को को देखे जैसे रावडी देवी को देखे ममता बनर जी को देखे माया बती को देखे और पिर्यंका गांधी को देखे वाहर जाकर विदेश जाकर सेलिबर्टी सब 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 जाकर काम करता है और अपना पती का अपना घर कमें क्या जो है कि अथी में सबका सहयोग करता है और हम गरीब आदमी को ऐसे सिख्छित लोग जो टीचर है जो सिखाना चाहिए वोगर कहता है कि घर जा रहा है और गलत अफ़वा फेलाता है तो यह हम लोग का और गरीब बनाता है वो ऐसे लोग पर केस होना चाहिए और एक लड़की ऐसा किया है तो तो हज्जारों लड़का आया तक मोदी जी भी क्यों छोड़े हैं जब देश का प्रधान मंत्री छोड़ सकते हैं तो वह गलत नहीं है अगर कोई कोई अगर ऐसा उठाता है तो मोदी जी पर ऐसा बात अगर आप यह कहिए कि क्या पटना में ऐसी घटना हो रही है बतना में बिल्कुल नहीं हो रहाए सौप्रतिस्त नहीं हो रहा अगर एक परतिस्त अगर आइसे ओभी वैएग्यानिक ही साइंस भी कहता है तो Ψहीं को साधास के बराबर खोजे है तो तो सो परतिसाद तो कंफर्म नहीं हो सकता है कोई लेकिन ऐसे अगर हमरा आधा अबादी को आधा एनर्जी को कोई रोकने का काम करता है तो इस सरासर गलत करता है और उपर केस होना चाहिए जो भारत को नहीं समझ पा रहे है वो कहीं न कहीं इसको गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे है यह गलत है सस्ती टियार पी के चकर में इस बात को नफैलाया जाए कि पटना से सभी लड़कियां चली गई है तो आईए हम इन से मिलते हैं आप कुछ कहना चाहेंगे पटना स सभी लड़किया चली गई है जोती मुरिया केस पर ऐसा आप माना जा रहा है क्या कहते हैं आप सबसे पहले तो मैं समाज का सबसे बड़ा मार्ट दक सक्षक को मना जाता है और जो सिख्षक ही जो इस तरह का बात बहुत बड़ा गलत संदेश जाएगा उदारन के लिए देख पटना हो रही है आपके क्लास में बहुत सारी बिवाहित लड़किया है क्या वो चली गई या है हमारे नजर मतिक यसा बात है पटना अभी दो मैना से यहीं पर रहने पिला तो यह कहीं न कहीं जूट है तो हम यहीं काना चाहेंगे आप सभी समाज के लोगों से कि यह जो गंदे तरीके से इस बात को फैलाया जा रहा है कि समाज से पटना से बिवाहित लड़कियों को घर बुलाया गया है यह हमारा क्लासरूम है और आपके पास यह अनेकों लड़किया है जो यहां बैठी हुई है और यह अपने पती को छोड़कर अपने छोटे छोटे का किसी का चार साल का किसी का दो साल का उतने छोटे छोटे बच्चों को आकर यहां पड़ रही है तो समाज में लड़कियों को भी मुख्यधारा में आने दीजे लड़के बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो लड़कियों को कुछ कोह देने पर उसके सपोर्ट में आ जाता ह यह सही बात लेकिन जो मैचूर लड़के हैं वो कभी इस बात का सपोर्ट नहीं करते हैं कि लड़कियों को मुख्यधारा में ना लाया जाए हमारी भी बहन है हमारी भी माताएं है हम उनके किसी भी चीज़ पर गंदे तरीके से कमेंट्स करते हैं यह गलत है यह समाज के संसक है हम इसकी निंदा करते हैं थैंक्यू बेर मच्छ लव्यों नमस्टार्ट